तो इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा लिवरपूल वर्सेस साउथहैम्पटन के बीच। मैच का वेन्यू होगा एनफील्ड लिवरपूल। रात में 8:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों लिवरपूल आप जानते होंगे प्रीमियर लीग का one of the best club माना जाता है और इस season one of the favourites भी है प्रीमियर लीग टाइटल फिर से जीतने के लिए। अगर आप पॉइंट्स टेबल में देखेंगे नंबर थर्ड पोजीशन में लिवरपूल है, बारह में अपने सात मैचेस जीता है, चार हारा है, सॉरी चार ड्रॉस हैं, सिर्फ एक मैच हारे हैं और प्रीमियर लीग में सबसे ज़्यादा थर्टी फाइव गोल लिवरपूल ने मारे हैं बारह मैचेस में, यानी कि ऑन एन एवरेज आप देखेंगे तो पर मैच में लगभग तीन का एवरेज उनका आ रहा है गोल स्कोरिंग का और उनके पॉइंट है ट्वेंटी फाइव। और अगर आज साउथहैम्पटन को हराता है तो यहाँ पे अगर मैनचेस्टर सिटी स्लिप अप करती है तो लिवरपूल के पास अच्छा चांस है फिर से टॉप टू में आने का। तो ये मैच लिवरपूल के लिए बहुत क्रूशियल होने वाला है। साउथहैम्पटन एक मिड टेबल की साइड है जो अभी थर्टीन पोजीशन में बारह मैचेस में उनके चौदह पॉइंट है, सिर्फ ग्यारह गोल मारे हैं, ऑल्दो डिफेंसिव वाइज ठीक ठाक किया है, चौदह गोल कंसीड किए हैं। तो इस मैच में लिवरपूल एक क्लियर कट फेवरेट साइड होने वाली है, अपने घर में खेल लिया और स्क्वाड क्वालिटी उनकी फार बेटर है as compare to Southampton. Recent form Liverpool की आप देखेंगे सरप्राइजिंगली थ्री थ्री टू की इनकी लॉस सफर हुई थी वेस्ट हैम से और ये इनकी पहली लॉस थी अभी इस सीजन में। उसके बाद इन्होंने आर्सेनल को फोर नील से थ्रेश किया, फिर इन्होंने चैंपियंस लीग में पोर्टो को भी टू नील से थ्रेश किया। तो रिसेंट फॉर्म लिवरपूल की अच्छी है। साउथहैम्पटन की भी रिसेंट फॉर्म अच्छी कहूँगा, वन नील वन नील दो नैरो विक्ट्रीज हैं इनकी एस्टन विला वॉटफोर्ड से, बट लास्ट मैच जो हुआ था एक कमजोर नॉरिच साइड से टू वन से हार गए। तो जैसा मैंने बताया फेवरेट्स होगी लिवरपूल स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा मैक्सिमम कॉम्बिनेशन लिवरपूल फेवर की ले जाइएगा। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी वन हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम लिवरपूल की बात करने वाले हैं जो कि क्लियर कट फेवरेट हैं, तो इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में यानी कि सेवन और अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। तो लिवरपूल के लिए फिर्मिनो, कर्टिस जोन्स, कीता और गोमेज और यहाँ पे इलियट अनअवेलेबल हैं। तो इनकी इलेवन देखते हैं। एलिसन इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे Trent Alexander Arnold, Matip, Van Dijk और एंडी रॉबर्टसन। अब यहाँ पे चेंजेस क्या हो सकते हैं, दो चेंजेस यहाँ पे इस डिफेंस लाइन में हो सकते हैं। एक तो रॉबर्टसन के प्लेस में सिमिकास खेल सकते हैं, दूसरा मैटिप के प्लेस में खेल सकते हैं कोनाटे। फिलहाल अगर ये बैक फोर स्टार्ट करता है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन चार में मिनिमम तीन डिफेंडर तो आप श्योरली पिक करिए, चारों भी पिक कर सकते हैं। बहुत अच्छा लिवरपूल का यहाँ पे क्लीन शीट का चांस है। फिलहाल मैं मिनिमम तीन तो श्योरली पिक करूंगा। उस केस में मेरी टॉप थ्री चॉइसेस रहेंगे अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, वैन डाइक और रॉबर्टसन। किसी एक को ड्रॉप करना है, मैं मैटिप को ड्रॉप करूंगा। इवन अलेक्जेंडर आर्नोल्ड तो दोस्तों करेंटली आप इनको वर्ल्ड के one of the best right back कह सकते हैं, इतना ज़्यादा अटैकिंग फॉर्म में चल रहे हैं इस बार प्रीमियर लीग में।
एक गोल और छह असिस्ट एक राइट बैक ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका है स्टार्टिंग दस ग्यारह मैचेस में। बहुत चांस क्रिएट करते हैं, ऑन टारगेट भी लेते हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं और फ्री किक कॉर्नर किक भी बहुत अच्छी लेते हैं। तो ये मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे इनके डिफेंस से। इवन लो स्कोरिंग मैच में आप इनको वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं या एक स्मॉल लीग में भी आप इनको वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। देन मैं वेंडाइक और रॉबर्टसन के साथ जाऊंगा। अगर रॉबर्टसन के साथ प्लेस में सिमिगास खेलते हैं वो मेरी रहेंगे थर्ड चॉइस। मिडफील्ड में थियागो अल्कंटारा, फाबिनियो और ऑक्सलेड चेम्बरलिन खेलेंगे। ऑक्स के प्लेस में यहाँ पे हेंडरसन भी खेल सकते हैं। इन तीनों में किसी के साथ जाना हो मैं जाऊंगा थियागो अल्कंटारा के साथ। मेरे one of the favourite Liverpool player हैं। ये प्लेयर एक फैंटेसी एसेट है। एक तो ये इनके पूरे मैच में सबसे ज़्यादा आपको पासेस देखने को मिलेंगे, बहुत चांस क्रिएट करते हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं और रैंडम गोल असिस्ट करने में भी केपेबल हैं। इक्वली इंपॉर्टेंट फाबिनियो भी रहेंगे, ये भी हर मैच में बीस पच्चीस से फैंटेसी पॉइंट देते हैं। बट इस मैच में मेरे अकॉर्डिंग उतने टैकल इंटरसेप्शन शायद फाबिनियो के ना आए। स्टिल आपको अगर फोर्थ अटैकर चूज करना है आप थियागो अल्कंटारा फाबिनियो में किसी एक के साथ जा सकते हैं। अगर हेंडरसन खेलते हैं वो भी एक डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे थियागो अल्कंटारा के साथ जाऊंगा मिडफील्ड में। Forward three Mo Salah hundred percent pick करूंगा, रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, बारह मैचेस ग्यारह गोल सात असिस्ट। प्रीमियर लीग में सबसे ज़्यादा जो अच्छी करेंटली फॉर्म में चल रहा है, सबसे बेस्ट प्लेयर है अभी तक स्टार्टिंग बारह मैचेस में, वो मो साला ही है। ऑन पेनल्टीज है, एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे इस मैच में। साडियो माने इनका सेकंड बेस्ट अटैकिंग प्लेयर, सात गोल एक असिस्ट इनका भी है, ये भी बहुत अच्छी गोल स्कोरिंग फॉर्म में चल रहे हैं, तो माने भी मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। आप साला कैप्टन माने वाइस कैप्टन यहाँ पे कर सकते हैं, आप Salah captain Alexander Arnold vice captain कर सकते हैं। अब सामने अपोनेंट है साउथहैम्पटन, जिनका डिफेंस उतना ज़्यादा खास भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे जोटा को भी पिक करूंगा। ऑल्दो जोटा को थोड़ी कहीं ना कहीं कंसिस्टेंसी में लैक होते हैं, बट स्टिल एक क्वालिटी अटैकर हैं और सामने साउथहैम्पटन है, तो यहाँ पे श्योरली जोटा स्कोर कर सकते हैं। पांच गोल एक असिस्ट इनका भी है, तो यहाँ पे जोटा भी मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। किसी को लग रहा है कोई रिस्क टेकर है, किसी को लग रहा है जोटा फ्लॉप डाएंगे, इनको हटा के आप इनका एक एक्स्ट्रा अटैकर पिक कर सकते हैं, सॉरी एक्स्ट्रा डिफेंडर, या आप समवन लाइक फाबिनियो पे पॉइंट ले सकते हैं। तो ये लिवरपूल की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन कर दी और ये इनके अभी तक के इस सीजन के प्रीमियर लीग के स्टेट हैं, ये स्टेट आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी वन हंड्रेड या फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से आप ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं साउथहैम्पटन की। तो मैकार्थी इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, इनको रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है लिव्रामेंटो, बेडनारेक, सालिसो और वॉकर पीटर्स। इस सीजन एक प्लेयर इनके डिफेंस में बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहा है, वो है लिव्रामेंटो। अगर आप एफपीएल खेलते हैं फैंटेसी प्रीमियर लीग तो आपको पता होगा कितने ज़्यादा फैंटेसी प्रीमियर लीग पॉइंट्स इन्होंने रिसेंटली दिए हैं। तो अभी के लिए किसी के साथ जाना है, मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे लिव्रामेंटो इनके डिफेंस में, जो डिफेंसिव वाइज बहुत अच्छे हैं और ये असिस्ट पोटेंशियल तो ये रैंडम गोल्स भी मारते हैं। फॉर्मर चेल्सी प्लेयर है, चेल्सी के यूथ एकेडमी से निकले हैं, बट इनको साउथहैम्पटन ने साइन किया था। बट दिक्कत क्या है ना, इनका क्रेडिट है नाइन, आपको हो सकता है मे बी क्रेडिट प्रॉब्लम हो इनको पिक करने में, स्टिल अगर प्रॉब्लम नहीं होती आप इनको चूज करना। नंबर टू चॉइस मेरी काइल वॉकर पीटर्स रहेंगे, जो पहले राइट बैक थे लेकिन लिव्रामेंटो के इमरजेंस के बाद ये एक लेफ्ट बैक बन गए। ये भी डिफेंसिव ऑफेंसिव वाइज अच्छे हैं। बाकी बेडनारेक सालिसू को आप इग्नोर कर सकते हैं। वैसे मैं इनके ज़्यादा डिफेंडर रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, शायद मैं एक भी पिक ना करूँ, बिकॉज अगर लिवरपूल चार पाँच गोल मारेगी जो पूरी तरह से वो थ्रैश करने में केपेबल है साउथहैम्पटन को, तो इनके डिफेंडर दे सकते हैं नेगेटिव में पॉइंट। स्टिल किसी के साथ जाना है लिव्रामेंटो देन वॉकर पीटर्स मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। वार्ड प्रॉस इस टीम का बेस्ट प्लेयर है, डैनी इंग्स के जाने के बाद on penalties, free kick, corner kick हर चीज़ ये लेते हैं। ऑल्दो उतनी ज़्यादा अच्छी फॉर्म में भी नहीं है जितनी लास्ट सीजन थे, स्टिल एक बेस्ट प्लेयर है साइड का, इनको मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट रिकमेंड करूंगा। जेम्स वार्ड प्रॉस को दो गोल है और डिफेंसिव ऑफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देने में केपेबल है, सारे कॉर्नर सेट पीसेस यही लेते हैं। अब डियालो में भी आप इग्नोर कर सकते हैं, इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं। रोमेयो दोस्तों ये प्लेयर भी आपको अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, इनके टैकलिंग इंटरसेप्शन नंबर अच्छे हैं और अगर आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे साउथहैम्पटन स्कोर करेगी तो श्योरली रोमेयो आपकी टीम में फिट इन हो सकते हैं। तो अभी के लिए रोमियो को आप कंसीडर कर सकते हैं, वार्ड प्रॉस रहेंगे मस्ट पिक। एलएनओसी इनकंसिस्टेंट प्लेयर है बट ये बीच बीच में रैंडम गोल्स मारते हैं, पॉइंट लेना है समवन लाइक एलएनओसी पे पॉइंट ले सकते हैं, एक गोल है बट ये केपेबल है गोल असिस्ट करने में, तो मे बी पॉइंट पिक हो सकते हैं। अब ये जो फॉरवर्ड है इनके एडम आर्मस्ट्रॉन्ग और शे एडम्स दोनों नाइन नाइन क्रेडिट के हैं, बट दोनों में आप यहाँ पे अब किसको चूज करें ये यहाँ पे थोड़ा ट्रिकरी हो जाता है, यहाँ पे थोड़ा टॉसअप करना पड़ेगा बिकॉज दोनों आप केपेबल है गोल असिस्ट करने में। दो गोल दो असिस्ट आर्मस्ट्रॉन्ग के हैं, दो गोल एक असिस्ट शे एडम्स का है। आर्मस्ट्रॉन्ग इनकी न्यू साइनिंग है, शे एडम्स लास्ट सीजन भी थे। तो यहाँ पे अगर आपको लग रहा है साउथहैम्पटन एक आध गोल निकाल लेगी तो मेरे अकॉर्डिंग इन दोनों में किसी एक को आपको चूज करना चाहिए। अब ये पूरा लक वाइज डिपेंड करेगा, आप आर्मस्ट्रॉन्ग अच्छा करेंगे, शे एडम्स अच्छा करेंगे, या हो सकता है दोनों ही फ्लॉप हो। तो अभी के लिए मैं स्लाइटली आर्मस्ट्रॉन्ग के साथ जाऊंगा, मुझे इनका गेम ज़्यादा अच्छा लगता है, बट आप शे एडम्स के साथ भी जा सकते हैं, या अगर आप दोनों पिक नहीं करते आप लिव्रामेंटो पिक कर सकते हैं नाइन क्रेडिट में। तो ये साउथहैम्पटन की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर मैकार्थी और वार्ड प्रॉस रहेंगे, रोमियो आप कंसीडर कर सकते हैं इन दोनों में किसी एक को, और लिव्रामेंटो वॉकर पीटर्स में किसी एक को कंसीडर कर सकते हैं। और ये इनके अभी तक के इस सीजन के प्रीमियर लीग के स्टेट हैं। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक थ्री नील या एक थ्री वन लिवरपूल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, एक क्लियर कट लिवरपूल यहाँ पे फेवरेट्स होगी। फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है, मैकार्थी मेरे गोलकीपर हैं जो साउथहैम्पटन के हैं, तीन डिफेंडर मैंने पिक किए हैं टॉप थ्री लिवरपूल के, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, वैन डाइक, रॉबर्टसन। यहाँ साला मेरे कैप्टन है, जोटा, माने और मैंने थियागो अल्कंटारा पे पढ़ लिया। आप सिंपली इनके प्लेस में फाबिनियो या इनका फोर्थ डिफेंडर पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने आर्मस्ट्रॉन्ग पे पढ़ लिया, आप इनके प्लेस में शे एडम्स या लिव्रामेंटो ले सकते हैं, वॉकर पीटर्स और रोमियो और वार्ड प्रॉस मैंने पिक किए। कैप्टन डिफॉल्ट साला है, safe vice captain option Alexander Arnold और माने रहेंगे, ये आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। तो ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी, जो भी अपडेटेड मेरी फाइनल टीम होगी Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद अपडेट हो जाएगी, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।